माश्कार दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल बेंपूमी उत्रागंड में चैनल को सस्काइब जरूर करते हैं वीडियो जाद से जाद लोगों तक सेयर करें कि दोस्तों जो हमारा टॉपिर चलत था कि कैसे कैसे मना सकते हैं क thirty मैंने प्रेंफ्व की जानकारी में आपको बचाए छाणकार apologize ऐसे हम पूरे भारत वर्स नहीं पूरी दुनिया में अलग-अलग नामों से इसे मनाया जाता है कि इसके बारे में मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ अगर आपने इस वीडियों नहीं देखिये आप होहां जाके वीडियो देख सकते हैं आगे दोस्तों आज की वीडियो हम बताते हैं कि किस बारे में किस टॉपिक आज की वीडियो में ने बनाई ही है दुस्तों आज का मुख्य टॉपिक है जो है पर्यावरान परदुसन जो दिपावली के दोरान आपको बहुत जारा देखने को मिलता है हमारे उत्राखंड में पेड़ पहुंथे बहुत ज्यादा मात्रा में हैं इस वज़र से यहां उतना पर्यावरान परदुसन नहीं होता लेकिन अगर आप दिल्ली जैसे हमारे देश की राजधानी में चले जाएं तो दोस्तों जैसे कि हम बात कर रहे थे लिपावली के बारे में दिपावली क्यों मनाते है और पर्यावरान परदुसन इसका क्या है क्या विशेष्ता है पर्यावरान परदुसन की इसकी इस बारे हर्यान हours this the इसके वादु पर्यावरारा पर्दुसंस फ़ैबरबर पर्दुस्त में पर्दुसरी टो छोड़ा है जो उन्हें सबाब करने हैं हम अगर हम पेल लगा नहीं सकते तो हमें ये जलाने का कोई एक रिसाब से रायट नहीं है कोई हक नहीं है हमको तो हमें पटाकों का इस्तमाल बहुत कम करना है इस दिपावली में क्योंकि हमारा मुख्य जो हमारा महत्य है दिपावली का वह हमारे दियों से रोशनी से रोशनी क का यूहार है इन दूर मेंक्ट के लिए अपना अपनी लाइफ है और नरमली यूज स्वास्त से संबंदित अगर हम इसे को देखते हैं तो बहुत हानिकारक है तो इसके बारे में मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि हम कैसे इससे बस सकते हैं मैं आपको वीडियो में बताऊंगा तो आईए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों अगर हम देखें तो हिंदु धर्म का दिपावली से बढ़कर कोई त्योहार नहीं है इसमें हम सुक समुलिद्ध की कामना करते हैं और एक सांग हमारे क्यू योहार मनायजाते हैं दोस्तों हम लोग दिपों के सांसा दिपावल्य हैं पटाक। यह सब जलाते हैं यह धीरे धीरे हमारी जिन्दगी में जहर भूलता जा रहा है इसकी वज़ासे इसका जो पड्युशन है उसकी वज़ासे तो इसको पटाकों में जो नाइटरोजन आकसाइड और सर्फ़र आक उसको प्रभवित करता है हमारे सरीर को इस चीज के लिए कि इससे हमारे सरीर में बीमारिया सर्फर आकसाइड और नाइट्रोजन आकसाइड से अस्थमा की लोगों के यह बहुत खराब पर्यूशन है जो उनके अस्थमा को बढ़ा देता है या अस्थमा का आदमी उसमें लक है नोगों के जिवन में काफी लोगों के जिवन में यह प्रभावित करता है जिसकी जो पवर है वह कितने आवार देता है वह 50 है कि जो नॉर्मल मनुष्य होता है दोस्तों उसके जो सुनने की शमता होती है फो 50 टेविक विक होती है और जो बेसिद्क का यहां पर मैं आपको डेसिविल डेसिविल एक जो साउंड कु मापने का यंत्र होता है उसेalter सी डेसिविल कहते हैं ञोर्मल आदमी जो कि मनश्ची के जो सुनने की जो नॉर्मल सुनने के शम्ताय उससे धुगनी होती है तो इससे हमारे कानों के आवाज वेहरे होने की जो हमारी प्रवियर्योंटि है या वेहले होने की संभावना है वो काभयात तक बढ़ जाती है और दूसरा जो इसकी रोजनी है इससे आखों में जो है आखों की रोशनी जाने की संभवना भी रहती है तो यह कई काखरन है जो ऑपावली में हम यूज करते हैं और कई लोगों को इससे नुक्सान भी होता ऐसा नहीं हहिए कुछ लोग हमारे हमारे इधर हैं जैसे हम कहें कि उतरांग तो कुछ नहीं होता अब यह साय भी तक या फिर कहेंगे कि किसी सहर में एक सहर का नाम लेड़े वहां कुछ नहीं हवा तो वो कोई माइने नहीं रखता बट ओवर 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 देखा जाए तो बहुत सारे ऐसी घटनाएं होती है दिपावली में बहुत सारे ऐसे लोग को हार्ट अटेक से मौत हो जाती है जो नौर्मली तोर पर दिपावली के इन धमाकों से या इनकी रोसनी की वज़ा से होते हैं तो दोस्तों यह दिपावली परव जो है वह आप धूमधाम से मनाई है यह मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा अधिक से अधिक दिये जलाएं मिट्टी के दिये जलाएं और लाइट जो है वह कम करें क्योंकि आप एकदम से कोई चीज आप छोड़ नहीं सकते हैं यह मैं भी मानता हूं लेकिन हम जितनी अपनी सब्वेता और संसिक्रिटी को बढ़ेंगे उदना यह धीरे-धीरे एक आदत होती है किसी चीज की अगर हम वह आदत बना लेते पहले नहीं धीर माला है तो क्या लोग डिपावली नहीं मनाते थे यह सोजने वाली ब मिट्टी के लिए उनहें जादा से ज्यादा यह कीजिये पहलें टॉपिक से नहीं को बताया था लाय के निकती प्रफप है उस लाइटों का यूज करें और जो वैसे चलती है उनका जो लाइट की माला आती है जो कौस्टली होती है और एक कौस्टली भी नहीं होती 20-30 की होती है नौर्मल सा एक आदमी कोई भी खरी लेता है लेकिन तो उसको बचाने की कोशिस कीजिए जितने भी हो सके इन लाइटों का उप्योंग कम कीजिए कितना अपने देश के परियावरण के लिए सरय यह अपने आने वाले भरिश्य की लिए आप कितना कर रहे हैं उसके बारे मां कितना सोच रहे हैं यह अभी सोचने का टाइम है तो उमीद करता हूँ आप सभी लोगों को मेरी चोटी सी कोशिज जीरों में प्रयावरण के बारे में आपको दिपावली में सजिस्ट कर रहा हूंगे पटावों का कम इस्तमार कीजिए आप लोगों को सही तरोबे से समझा पाया ऐसा मुझे उमीद है आप लोग इस चीज़ को समझ पाएंगे तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक कमेंट सेयर जरूर कीजिए और अगर आप कोई भी और टॉपिक के बारे में दिपावली में जानना चाते हैं लक्षमी पूजा अगरों के बारे में इसके लिए तो मैं वीडियो बनाऊंगा ही बट और किसी अन्य विश्य या सब्जेक्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे ब्लॉगर पेज पर या फिर यहां पर भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मेरे यूटूब है ताएक परियावजन जो हमारा है हम कभी इतना टाइम देजी नहीं पाते एंकी पेज से पढ़ा पाएं जो घर से पाहरा है खासकर वू लोग तो वो ।ो ने परियावजन alcohol और चैनल को सब्सकायब करें वीडियो जजादा लोगiform ने लोगों सेखेय से ज्बर लोगों झाल